नमस्कार, पोलिटिकल ट्रेंडिम में आपका स्वागत हैं, मैं हूँ दिपेश, आज हमारे साथ बात्चीत के लिए मौजूद हैं, अखिर भारतिय चंद्रोंसी, छत्रिय महासभाग के स्वागत समिंती के सदस असोक आजाज जी, जो बिहार से आते हैं। यह हमारे साथ बात्चीत में बताने वाले हैं, कि समाज में किस कदर कुछ लोग संगठन को राजनितिक इस्तमाल के तौर पर करना चाहते हैं, और इसे अपना राजनिति का जग्या बनाना चाहते हैं। आये हम इनसे बात करेंगे, पहले इनका पुरा परिचे हम लोग लेखते हैं, अजाज जी आपका दाई अपना परिचे दिजेंगे, मेरा नाम असूक अजाद है, मैं अखिल भारत वर्षिय चंद्रवंसी चत्री महा सवाग के जो 16 जनवरी 22 में जो सम्मेधानिक चुना होने वाला है, उसका मैं स्वागत समीति का सदस्व हूँ, और अखिल भारत वर्षिय चंद्रवंसी चत्री महा सवाग का लाइफ मेंबर अजी बन सदस्व, यह जो चुनाव होने वाला है, इसको लेकर के क्या विवाद पनप्रह हैं, जो आप हमको बताना चाहेंगे, आपके ज जो 1906 में स्थाफिक और 1912 का रजिस्टर्ट संस्थान है, 1912 से लेके 2007 तक यह अपने कानून के तहट यह महा सवा चलता रहा, इसका कार्चकाल पहले एक साल था, उसके बाद इसको बढ़ा के दो साल किया गया, जिनका जिनका कार्चकाल आया, अपना कार्चकाल की, इससे पहले बहुत लोग अध्याच बते हैं, इसके भूतपुर्व अध्याच जितने लोग थे, जो एलाइव हैं, उन्होंने 17 जनवरी 2021 को जरासन भवन दरोगा राइपत्थ में काम सवा किया, और उसमें उन्होंने अखिल भारत वर्षिय चंद्रबंसी छत्री महासभा को सुचारो रूप से चलाने के लिए, इसका चुनाव कराने के लिए, चुनाव आयोग का गठन किया, साथ में चुनाव आयोग का मने पदभार भी दिया गया, उसके बाद एक मिलत समीती, एक-एकी करन समीती इस काम किया कि लोग एक जगा आ जाए, लेकिने दो राजनेताओं के अहम और टकराओं में महासभा को बरबादी के कगार पर लाकर पहुंचा दिया, अब आगे इसके संभिधान में क्या रास्ता देख रहा है, इसका संभिधान में जो जो बर्मित है, इसके अनुसार 16 जनव कि आज इवन सदस, और जो सक्रिय सदस है, जो विशेसा मंत्री सदस है, वो इसके भोटर होंगे, और तो आप चुनाव आयोग ने अबर इसमें नियम लगाये हैं कि जो मतदाता, जो सतर साल से उपर हैं, जो सरकारी नोकरी में हैं, जो आने में अस्वस्थ हैं, बुजूर द्याच और नया महमंत्री, नया उबा ध्याच, नया उबा महमंत्री, नया राष्टिय महिला द्याच, बुजूर